नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने channel Maths by Avnish Sir में। और आज हम मैथमेटिक्स में परसेंटेज का टॉपिक जो है उसकी कुछ ट्रिक्स पढ़ेंगे। और ये जो ट्रिक्स मैं आज आपको बताने वाला हूँ, इन पे बेस्ड क्वेश्चन अक्सर एग्ज़ाम में आते हैं। एग्ज़ाम कोई भी हो, SSC, bank, TET, UPTET, UPPCS, BDO, तरह तरह के एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन परसेंटेज से पूछे जाते हैं क्योंकि इनमें ट्रिक्स यूज़ होती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स एग्जामिनर भी ये जानना चाहता है कि क्या आपको ट्रिक्स आती है, मतलब सिंपल परसेंटेज कैलकुलेट करना तो एक सिंपल सी बात हो गई, आपको दूसरों से एक्स्ट्रा क्या आता है। तो इस तरह के क्वेश्चन इसलिए ही डाले जाते हैं कि क्या आप एक्स्ट्रा चीज़ें सीख रहे हो, आप, आप वहाँ तक पहुँच रहे हो जो वो चाह रहे हैं आपसे चेक करवाना। ठीक है, तो देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन हम पढ़ने वाले हैं। तो क्वेश्चन फ्रेंड्स इस तरह के होते हैं, आपने देखे होंगे, आपको याद आ जाएगा क्वेश्चन पढ़ के। ऑप्शन इस तरह के टाइप वन है, ये टाइप टाइप के क्वेश्चन होते हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन, बस वैल्यूज़ बदलती है, बाकी हाँ, कंसेप्ट सेम रहता है। तो इसमें दे रखा है <clears throat> मूल्य में वृद्धि अगर होती है, किसी वस्तु की मूल्य में वृद्धि होती है परसेंटेज के हिसाब से, ठीक है, तो ये परसेंटेज दे रखी है। और खपत में कमी होती है, तो यानी मूल्य में अगर वृद्धि होगी तो खपत में कमी करनी पड़ेगी। कब? जब हमें अपना बजट वही रखना हो। यानी मान लिया आपके पास सौ रुपये हैं, ठीक है, आपको चीनी खरीदने जाना है, ठीक है, चीनी तीस रुपये किलो है, तो आप सौ रुपये में लगभग तीन किलो चीनी या उससे ऊपर खरीद लोगे, तीस या नब्बे होते हैं, ठीक है। लेकिन मान लिया अगर, अगर चीनी की कीमत में वृद्धि होती है, जैसे चीनी पचास रुपये किलो हो जाए, तो आपको तीन किलो चीनी अब नहीं मिलेगी सौ रुपये में, अब मिलेगी डेढ़ सौ रुपये में। इसका मतलब अगर आपको अपना बजट वही रखना है, यानी सौ रुपये में ही खर्चा करना है, तो आपको अपनी चीनी की खपत में कमी करनी पड़ेगी। तो आप तीन किलो की बजाय दो किलो ही लोगे, जो कि पचास रुपये में एक किलो और सौ रुपये में दो किलो आ जाएगी। तो इस तरह से ये कंसेप्ट बनते हैं। तो इसका मतलब हमें बजट टाइट रखना है, बजट वही रखना है, ठीक है। चाहे तो वृद्धि होगी अगर कीमत में वस्तु की तो खपत में कमी कर लेंगे, अगर मूल्य में कमी होगी तो जिससे कि सौ के सौ पूरे रुपए खर्च हो जाए, ऐसा ना कि कम आ, सस्ती हो गई चीज़ तो पैसे बचा लिए, पैसे भी पूरे खर्च करने हैं। तो इस बार हम क्या करेंगे, फिर दूसरे टाइप के क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, हम जो है अपनी खपत में वृद्धि कर लेते हैं। तो ये इस तरह के क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो पढ़ते हैं पहले ट्रिक क्या है। यदि किसी वस्तु की कीमत में आर प्रतिशत की वृद्धि होती है तो उस वस्तु की खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी जिससे खर्चा न बढ़े या बजट वही रहे। ठीक है, तो अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था सौ रुपये वाला। तो अगर आपको खपत में कमी करनी पड़े तो उसकी परसेंटेज निकालनी है। अगर आर प्रतिशत की वृद्धि हुई है वस्तु कीमत में तो ये फॉर्मूला होता है R upon hundred plus R, यानी वृद्धि वाला प्रतिशत अपॉन सौ प्लस वृद्धि वाला प्रतिशत। अब खास बात इसमें यह है कि यहाँ प्लस आया है, ये प्लस का साइन क्यों आया है? ये प्लस का साइन इसलिए आया है क्योंकि यहाँ आर प्रतिशत की वृद्धि है, तो वृद्धि के लिए आया है ये साइन प्लस का। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम इसके ऊपर एक एग्जाम्पल करके देखते हैं तो आपको समझ में आया। इंटू हंड्रेड और प्रतिशत निकालना है, तो इसके ऊपर क्वेश्चन करते हैं। ये रखा है, यदि चीनी की कीमत में बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो चीनी की खपत में कितनी प्रतिशत की कमी करनी होगी जिससे खर्चा वही रहे, यानी हमारा बजट ना बिगड़े। तो इसमें आर प्रतिशत की वृद्धि यानी बीस प्रतिशत की वृद्धि दे रखी है, तो बीस प्रतिशत की वृद्धि का मतलब आर बराबर बीस रख देंगे हम इस फॉर्मूले में। तो यहाँ बीस आर की जगह हंड्रेड प्लस बीस इंटू हंड्रेड, ये आ जाएगा बीस बटे एक सौ बीस गुणा सौ, बीस चक्का एक सौ बीस, सौ बटे छः आ जाएगा, हल करके पचास बटे तीन प्रतिशत। ठीक है, तो इस तरीके से हमें पचास प्रतिशत की कमी, पचास बटे तीन प्रतिशत की कमी करनी होगी चीनी की खपत में। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला टाइप देखते हैं कि इस बार क्या होता है। ये है हमारे पास ट्रिक नंबर टू है और ये टाइप नंबर टू होगा, यानी दो तरह के क्वेश्चन थे तो एक तरह के क्वेश्चन हम पढ़ चुके हैं, अब ये दूसरे तरीके का क्वेश्चन है, देखते हैं। तो इसमें क्या दे रखा है फ्रेंड्स, देखते हैं। इसमें है यदि मूल, यदि किसी वस्तु की कीमत में आर प्रतिशत की कमी होती है, इस बार है आर प्रतिशत की कमी, तो फॉर्मूले में क्या चेंज आएगा वो देखते हैं। तो खपत में हमें वृद्धि करनी पड़ेगी क्योंकि अगर कीमत कम हो गई है तो अब अपने बजट में सामान ज़्यादा आएगा। तो हम क्या करेंगे कि पूरे पूरे पैसे खर्च हो जाएं, बजट का हमारे पास कोई पैसा बचे ना, तो हम अपना सामान अधिक खरीद लेंगे। ठीक है, तो उस खपत में यानी सामान अधिक खरीदने को कहते हैं खपत में वृद्धि। तो खपत में वृद्धि कितने प्रतिशत की होगी, तो वो होगी कि ये परसेंटेज जो कम वाली है उसे लिखो ऊपर और यहाँ हंड्रेड माइनस आर, यहाँ माइनस आया है क्यों, यहाँ माइनस इसलिए आया क्योंकि यहाँ कमी हुई है। तो बस फॉर्मूले में इतना सा ही चेंज है कि अगर वृद्धि होती है यानी जो परसेंटेज दे रखी है वो वृद्धि वाली है तो प्लस लगाएंगे, और ये देखेंगे अगर ये कमी वाली प्रतिशत है तो यहाँ हंड्रेड माइनस आर होगा। तो इस तरीके से आप फॉर्मूला लगा सकते हो। क्वेश्चन देखते हैं इसके ऊपर बेस्ड एक, यदि किसी वस्तु की कीमत में दस प्रतिशत की कमी होती है तो खपत में कितनी प्रतिशत की वृद्धि, वृद्धि करनी होगी जिससे इस वस्तु पर किए गए खर्च में कमी ना हो, ठीक है, जिससे कि पैसा ना बचे या खर्चा वही रहे। तो खपत में वृद्धि का फॉर्मूला, तो ये परसेंटेज दे रखी है दस, तो दस अपॉन हंड्रेड माइनस दस, माइनस इसकी वजह से कमी की वजह से इंटू हंड्रेड, दस बटे नब्बे गुणा सौ, दस नम नब्बे, सौ बटे नौ, और ये आ जाएगा ग्यारह सही एक बटे नौ। परसेंटेज को आप कन्वर्ट कर लीजिए मिश्र भिन्न में, तो ये ग्यारह सही एक बटे नौ आ जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन आप अब आराम से कर लोगे। I hope आपको पूरा सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आपको फॉर्मूला याद रहना चाहिए। प्लस आएगा वृद्धि में, माइनस आएगा कमी में, ठीक है। तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और हमसे जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। नहीं तो फ्रेंड्स आप बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ अपने एग्जाम्स के लिए छोड़ देंगे, कंसेप्ट आपको समझ नहीं आएंगे। हम बहुत डिटेल में जाके और बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। वीडियो को शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, और अगर कोई पार्ट वीडियो का कुछ आपको ऐसा लगता है कहीं कमी लगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे मार्गदर्शन दे सकते हैं, मुझे क्लेरिफाई कर सकते हैं। आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।